जय हिंद फ्रेंड्स, मैं शिव आपका स्वागत करता हूँ। फ्रेंड्स, हम लोगों ने पिछले वीडियो में friends complete Indian politics series यानी कि श्रृंखला के जो है भाग चार क को जो है कर लिया, जिसमें जो है हमारे मूल कर्तव्य थे और टोटल जो है ग्यारह मूल कर्तव्य थे और उस टोटल ग्यारह मूल कर्तव्य को जो है हमने विस्तृत रूप से समझा कि कौन से मूल कर्तव्य में जो है क्या प्रावधान दिए गए हैं। फ्रेंड्स, अब जो है हम अगले भाग को करेंगे। ये जो भाग है ये भाग पाँच है और भाग पाँच में जो है अनुच्छेद बावन से लेकर एक सौ इक्यावन तक के अनुच्छेद टोटल शामिल है और इस अनुच्छेद में जो है केंद्र सरकार की चर्चा की गई है, यानी कि संघ यानी कि यूनियन की बात की गई है बावन से लेकर एक सौ इक्यावन तक। और फिर इसके बाद अगले भाग आता है भाग छः, जिसमें राज्य राज्य की चर्चा की गई है। तो पहले संघ की चर्चा की बात करते हैं, इसके बाद फिर राज्य की चर्चा की बात करेंगे। तो संघ में जो है फ्रेंड्स ये जो है भाग पाँच है और इसमें बावन से लेकर एक सौ इक्यावन तक के जितने भी अनुच्छेद हैं ये शामिल है संघ में। उसके बाद संघीय कार्यपालिका की बात करें तो बावन से लेकर अठहत्तर तक के जो अनुच्छेद है इसमें संघीय कार्यपालिका शामिल है। और संघीय कार्यपालिका में जो है मुख्य रूप से राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, मंत्रिमंडल और महान्यायवादी शामिल होते हैं। तो ये भी जो है आपका ध्यान रखना हो, ध्यान रखना है। उसके बाद राष्ट्रपति की इसमें जो है सबसे इम्पोर्टेंट जो है संघ में राष्ट्रपति हैं और राष्ट्रपति के बारे में ही जो है हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। तो राष्ट्रपति जो होता है वो भारत राज्य का जो है राज्य प्रमुख की बात करें, जैसे राज्य प्रमुख की बात करें तो भारत राज्य का जो है प्रमुख राष्ट्रपति होगा और भारत के जो राष्ट्रपति होते हैं वो भारत के प्रथम नागरिक कहलाते हैं और राष्ट्र की एकता, अखंडता और सुदृढ़ता के वो प्रतीक प्रतीक भी होते हैं। और राष्ट्रपति का जो चुनाव होता है वो प्रत्यक्ष विधि से नहीं होता, अप्रत्यक्ष विधि से होता है, यानी कि उसको, उनको जो लोग सीधे नहीं चुनते, जैसे हम लोग एमएलए और एमपी को चुनते हैं तो हम लोग एमएलए एमपी को जो चुनते हैं वो प्रत्यक्ष यानी कि डायरेक्ट रूप से चुनते हैं मतदान करके, जबकि राष्ट्रपति का जो है मतदान प्रत्यक्ष रूप से नहीं होता, अप्रत्यक्ष रूप से होता है। तो ये कुछ बातें थी जो आपको ध्यान रखना है। उसके बाद बात करें फ्रेंड्स तो अनुच्छेद जो है तिरपन एक में फ्रेंड्स कहा गया है, हम लोग भाग पाँच की चर्चा कर रहे हैं, ये ये सनद रहे कि हम लोग भाग पाँच की चर्चा कर रहे हैं। तो अनुच्छेद तिरपन में कहा गया है कि संघ की जो कार्यपालिका शक्ति होगी वो जो है किसमें निहित होगी, राष्ट्रपति में निहित होगी। और राष्ट्रपति जो है वह यानी कि कौन, राष्ट्रपति, उसका उपयोग जो है संविधान के अनुसार स्वयं या अपने जो है अधीनस्थ यानी कि वो जिसको प्राधिकृत करेंगे उनके माध्यम से जो है यह काम करा सकेगा। तो ये बात जो है राष्ट्रपति के बारे में भारतीय संविधान के अनुच्छेद तिरपन एक में कहा गया है। बात करें फ्रेंड्स संसद की, तो संसद जो है फ्रेंड्स वो तीन चीज़ से मिलकर बना होता है।
संसद जो है वो तीन चीज़ से मिलकर बना होता है, लोकसभा, राज्यसभा। लोकसभा जो है निम्न सदन होता है, यानी कि निचला हाउस होता है, लोअर हाउस भी इसे कहते हैं। और राज्यसभा की बात करें तो ये उच्च सदन होता है और इसे अपर हाउस भी कहते हैं। और एक और जो है इसमें संसद में राष्ट्रपति शामिल होते हैं, जिनसे मिलकर जो है संसद का निर्माण तो होता है, लेकिन राष्ट्रपति जो है संसद के सदस्य नहीं होते, मेंबर नहीं होते। तो ये जो है ध्यान रखना है, सदस्य नहीं है राष्ट्रपति, लेकिन अंग जो है संसद के है। तो ये जो है बात आपको ध्यान रखना है। तो फ्रेंड्स उसके बाद बात करें तो राष्ट्रपति जो है इसको, हालाँकि राष्ट्रपति को जो है संसदीय विशेषाधिकार भी जो है प्राप्त उतनी नहीं होती। उसके बाद बात करें तो संविधान में जो है राष्ट्रपति के शपथ का प्रारूप जो है, यानी शपथ की बात करें तो ये जो है शपथ जो है आर्टिकल साठ में दिया गया है। और जबकि अन्य पदाधिकारियों की बात करें, राष्ट्रपति के अलावा अन्य पदाधिकारियों की बात करें जिसमें जो है संसद सदस्य शामिल है, तो अन्य पदाधिकारियों की बात करें जिसमें जो है फ्रेंड्स संसद तथा राज्य विधानमंडल के यानी कि पार्लियामेंट और राज्य विधानमंडल के स्टेट लेजिस्लेटर के जो लेजिस्लेचर के जो है सदस्य शामिल है। तो ये जो है इसकी जो शपथ की बात दी गई है तीसरी अनुसूची में दी गई है। तो ये जो है आपको ध्यान रखने हैं। अब फ्रेंड्स बात करें भारत के राष्ट्रपति की, तो इस, इसमें जो है भारत के राष्ट्रपति की लिस्ट है और इस लिस्ट के माध्यम से जानेंगे कि अभी तक जो है टोटल पंद्रह पंद्रहवें नंबर के राष्ट्रपति हैं रामनाथ कोविंद जी, जो कि बिहार के पूर्व राज्यपाल यानी कि गवर्नर भी रह चुके हैं। तो ये जो है ये जो है क्वेश्चन बन सकता है एमसीक्यू में। तो टोटल जो है पंद्रह राष्ट्रपति हुए हैं और इनकी सूची को जो है जानते हैं। तो सबसे पहले बात करें फ्रेंड्स हमारे देश के यानी कि भारत के जो है प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। आरपी का मतलब राजेंद्र प्रसाद है। उन्नीस सौ बावन बावन में जो है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो है ये भारत के प्रथम राज राष्ट्रपति बने। और उसके बाद जो है ये पहले राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद बने और फिर दूसरे राष्ट्रपति यानी कि दोबारा भी जो है उन्नीस सौ सत्तावन में राजेंद्र राजेंद्र प्रसाद ही चुने गए और दोबारा भी जो है ये राष्ट्रपति बने। तो सेकेंड में राष्ट्रपति भी जो है राजेंद्र प्रसाद ही बने। उसके बाद बात करें तो तीसरे राष्ट्रपति की बात करें तो तीसरे राष्ट्रपति जो है फ्रेंड्स हमारे देश के तीसरे राष्ट्रपति जो है डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन, जो कि भारत के पहले उपराष्ट्रपति थे, वाइस President थे। तो डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी जो है वो जो है भारत के तीसरे राष्ट्रपति बने। कब बने? तो उन्नीस सौ बासठ में जो है ये तीसरे राष्ट्रपति बने। उस उनके बारे में बात की जाए तो ये जो है एक्स वाइस President भी जो है वे रह चुके हैं, एक्स वाइस President भी जो है ये रह रह चुके हैं। इनके बाद जो है भारत रत्न की बात करें तो भारत रत्न जो है इनको उन्नीस सौ चौवन में दिया गया था डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन को। तो ये भी जो है, ये फैक्ट भी जो है आपको साथ में ध्यान रखना है। और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को जो है उन्नीस सौ बासठ में दिया गया था, तो ये भी फैक्ट जो है आपको साथ में ध्यान रखना है। उसके बाद बात करें तो चौथे नंबर के राष्ट्रपति की बात करें तो चौथे नंबर के राष्ट्रपति जो है फ्रेंड्स उन्नीस सौ सड़सठ के चुनाव में ये बने डॉक्टर जाकिर हुसैन। डॉक्टर जाकिर हुसैन जो है चौथे नंबर के राष्ट्रपति बने, जो कि भारत के जो है एक्स वाइस President यानी कि पूर्व उपराष्ट्रपति भी रह चुके थे। और इनकी जो है कार्यकाल के दौरान ही जो है डेथ हो जाती है, यानी कि मृत्यु हो जाती है। और उसके बाद बात करें तो उन्नीस में जो है इनको भी भारत रत्न मिलता है। अगले राष्ट्रपति की बात करें फ्रेंड्स तो अगला राष्ट्रपति हैं पाँचवें नंबर के राष्ट्रपति और इनका चुनाव जो है उन्नीस सौ उनहत्तर में हुआ और ये जो है वीवी गिरी जी हैं। वीवी गिरी जो है पाँचवें नंबर के राष्ट्रपति हैं और ये जो है भारत के एक्स वाइस President यानी कि पूर्व उपराष्ट्रपति भी रह चुके हैं ये। वीवी गिरी जी पूर्व उपराष्ट्रपति भी रह चुके हैं और ये जो है एक्टिंग यानी कि कार्यवाहक राष्ट्रपति के तौर पर जो है इन्हों इन्होंने काम किया है। कार्यवाहक राष्ट्रपति के तौर पर भी काम किया और President यानी कि ये दोनों तौर पर जो है बीवी गिरी जी ने जो है काम किया है। उसके बाद बात करें तो अगले राष्ट्रपति छवें नंबर के राष्ट्रपति और ये जो है उन्नीस सौ चौहत्तर में राष्ट्रपति बने और इनका नाम है फरखुर फखरुद्दीन अली अहमद, फखरुद्दीन अली अहमद। ये जो है उन्नीस सौ चौहत्तर में राष्ट्रपति बने और आपातकाल के समय जो है यही राष्ट्रपति थे। तो ये भी जो है ध्यान रखना है कि आपातकाल के समय जो है फखरुद्दीन अली अहमद जी जो है राष्ट्रपति थे और इस समय जो है इंदिरा गांधी की सरकार थी। इनकी भी जो है कार्यकाल के दौरान मृत्यु हो जाती है, ये कार्यकाल के दौरान मर, मरते हैं और उनके बाद जो है इमरजेंसी जो है आपातकाल जो है इन्हीं के समय हुआ था। तो ये जो है फैक्ट्स हैं कुछ। अगले बात करें तो अगले जो राष्ट्रपति हैं वो सातवें नंबर के राष्ट्रपति हैं और ये 1977 में राष्ट्रपति बनते हैं और इनका नाम है फ्रेंड्स, इनका नाम है एन संजीवन रेड्डी। एन संजीवन रेड्डी जो है ये सातवें नंबर के राष्ट्रपति 1977 में बनते हैं और ये ऐसे राष्ट्रपति हैं कि ये निर्विरोध जीतते हैं, यानी कि बिना किसी के विरोध के जो है ये जीतते हैं। और उसके बाद बात करें तो ये ऐसे एकमात्र राष्ट्रपति हैं जो लोकसभा स्पीकर भी रह चुके हैं और सीएम का पद भी जो है ये संभाल चुके हैं। तो कौन? एन संजीवन रेड्डी। इन्होंने जो है राज्य के मुख्यमंत्री के रूप में भी कार्य किया है और उसके बाद बात करें तो इन्होंने जो है लोकसभा अध्यक्ष के रूप में भी कार्य किया है। फ्रेंड्स अगले राष्ट्रपति की बात करें तो अगले राष्ट्रपति हैं उन्नीस सौ बिरासी में और उन्नीस सौ बिरासी में जो राष्ट्रपति हैं इनका नाम है ज्ञानी जैल सिंह और इनसे भी जो है ये भी जो है सीएम रह चुके हैं, ये भी जो है ज्ञानी जैल सिंह जो है सीएम रह चुके हैं। और ज्ञानी जैल सिंह जो है फ्रेंड्स इनके साथ जो है ये तथ्य जुड़ा हुआ है कि ये पहले सिख राष्ट्रपति हैं। तो ये जो है एमसीक्यू में बन सकता है कि आठवें नंबर के राष्ट्रपति ज्ञानी जैल सिंह की बात करें तो ये जो है सीएम, पूर्व सीएम भी रह चुके हैं और पहले जो है सिख राष्ट्रपति जो है ज्ञानी जैल सिंह है। तो ये जो है आपको ध्यान रखनी है। और उसी समय जो है इन्हीं के कार्यकाल में जो है इंदिरा गांधी की हत्या होती है ज्ञानी जैल सिंह के कार्यकाल में, तो इसे जो है आप ध्यान रख सकते हैं। उसके बाद अगले राष्ट्रपति की बात करें फ्रेंड्स तो अगले राष्ट्रपति नौवें नंबर के राष्ट्रपति हैं और ये जो है उन्नीस सौ सत्तासी में राष्ट्रपति चुने जाते हैं और इनका नाम है R Venkat Raman. R Venkat Raman, R Venkat Raman जो है नौवें नंबर के राष्ट्रपति जो कि उन्नीस सौ सत्तासी में चुने गए। और ये भी जो है फ्रेंड्स ये एक्स वाइस President की बात करें यानी कि पूर्व जो है उपराष्ट्रपति रह चुके हैं। उसके बाद दसवें नंबर की राष्ट्रपति की बात करें तो दसवें नंबर की राष्ट्रपति जो कि उन्नीस सौ बिरानवे में बनते हैं, उन्नीस सौ बिरानवे में ये राष्ट्रपति बनते हैं। और उसके बाद इनका नाम जो है फ्रेंड्स, इनका नाम है डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा, डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा। और ये भी जो है पूर्व सीएम रह चुके हैं और साथ साथ में एक्स वाइस President यानी कि पूर्व उपराष्ट्रपति भी रह चुके हैं। तो ये फैक्ट जो है डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा से संबंधित जो है आपको ध्यान रखनी है। उसके बाद बात करें फ्रेंड्स तो अगले जो राष्ट्रपति हैं वो ग्यारहवें नंबर के राष्ट्रपति हैं जो कि उन्नीस सौ संतानवे में जो है राष्ट्रपति बनते हैं और इनका नाम है, इनका नाम है फ्रेंड्स के आर नारायणन, के आर नारायणन जो है इनका नाम है। और ये भी जो है फ्रेंड्स एक्स वाइस President यानी कि भारत के जो है पूर्व उपराष्ट्रपति रह चुके हैं। उसके बाद बात करें फ्रेंड्स तो अगले नंबर के जो राष्ट्रपति हैं वो बारहवें नंबर के राष्ट्रपति हैं और ये जो है 2002 में जो है ये राष्ट्रपति बनते हैं और इनका नाम है ए पी जे अब्दुल कलाम यानी कि मिसाइल मैन ऑफ इंडिया और काफ़ी जो है प्रभावशाली राष्ट्रपति ए पी जे अब्दुल कलाम, भारतीय वैज्ञानिक में शुमार अब्दुल कलाम। और ये जो है राष्ट्रपति बनते हैं उन्नीस सौ संतानवे में, इनको भारत रत्न भी दिया जाता है। 2002 में ये राष्ट्रपति बनते हैं। उन्नीस सौ नाइन्टी, नाइन्टी सेवन में इनको भारत रत्न दिया गया था। उनके बाद ये साइंटिस्ट रह चुके हैं। ये बात जो है इनके बारे में फैक्ट है। उनके बाद बात करें तो अगले जो राष्ट्रपति हैं और ये जो है 2007 में जो है राष्ट्रपति बनते हैं और इनका नाम है, इनका नाम है श्रीमती प्रतिभा पाटिल, श्रीमती प्रतिभा पाटिल। और देखिए ये जो है हमारे फर्स्ट वुमेन राष्ट्रपति की बात करें यानी कि पहली महिला राष्ट्रपति की बात करें तो श्रीमती प्रतिभा देवी पाटिल जो हैं इनके नाम से, इनके नाम से हैं कि श्रीमती प्रतिभा देवी पाटिल जो है भारत के प्रथम राष्ट्रपति रही हैं और ये 2007 में राष्ट्रपति चुनी गई। उसके बाद बात करें अगले राष्ट्रपति की तो अगले राष्ट्रपति जो है 2012 में चुने जाते हैं और 2012 में चुने जाते हैं प्रणब मुखर्जी जी। और प्रणब मुखर्जी जी 2012 में राष्ट्रपति चुने जाते हैं और ये ऐसे राष्ट्रपति हैं और एकमात्र राष्ट्रपति हैं जो कि एक्स फाइनेंस मिनिस्टर भी रह चुके हैं, यानी कि पूर्व वित्त, वित्त मंत्री भी जो है प्रणब मुखर्जी जी रह चुके हैं। उसके बाद अंतिम जो राष्ट्रपति हैं जो कि अभी वर्तमान में भी कार्यरत हैं और ये जो है 2017 में चुने जाते हैं और इनका नाम है रामनाथ कोविंद। और ये दोस्त सबसे बड़ी बात है कि ये जो है बिहार के गवर्नर रह चुके हैं, तो बिहार के जो है पूर्व गवर्नर जो है रह चुके हैं रामनाथ कोविंद जी। और ये जो है सत्रहवीं लोकसभा में जो है फ्रेंड्स, सत्रहवीं लोकसभा में ये अभी राष्ट्रपति हैं, पंद्रहवें नंबर के राष्ट्रपति हैं रामनाथ कोविंद जी। तो ये जो है फ्रेंड्स राष्ट्रपति की जो है सूची थी कि उन्नीस सौ बावन से लेकर जो है अभी 2021 तक कौन से राष्ट्रपति हैं। और इसके बाद आगे हम लोग जो है राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के जो है तुलनात्मक अध्ययन करके जो है राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के बारे में कुछ फैक्ट को जानेंगे अगले वीडियो में। इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।